असलाम लेकूम प्यारे बच्चो चलिए हम आज का सबक शुरू करने से पहले एक छोटी सी एक्टिविटी करते हैं क्या आप उसके लिए तैयार हो ठीके आपके सामने एक एक कागस रखा हुआ है उस कागस पर आपको कुछ बनाना है सबसे पहले मुझे बताईए के हिंदिस आपने कागस पर एक एक हिंद सी शक्ल बनाईए फार्या आपने कौन सी शक्ल बनाई मुरब्बा वेरी गुड हलीम आपने मुसलष शाबाश और निजबा आपने मुस्तातील वेरी गुड अब आपके सामने एक और सफा है उस सफे पर चार नुक्ते बनाईए और उन नुक्तो को जोड़कर एक शक्ल बनाईए सबसे पहले चार नुकाद बनाईए और उन नुकाद को जोड़कर हिंदसी शकल बनाईए और बनने वाली इंदसी शकल को नाम दीजिए उन नुकाद को नाम दीजिए A, B, C, D अच्छा आपने जो हिंदसी शकल बनाई हलीमा उसमें जिले कितने है चार वेरी गुड़ चार जिले है और उसमें कितने जाविये बन रहे है तीन जाविये बन रहे है शाबाज उसी तरह से फरा आपने जो हिंदसी शकल बनाई उसमें कितने जिले है चार जिले है और उसमें जावियों की तादात कितनी है अंदर जाविय कितने बन रहे है तो तीन जाविय बन रहे है शाबाश फारिया आपकी हिंदिसी शकल में कितने जिले है छे चार और जाविय कितने बन रहे है छे जाविय बन रहे है शाबाश निजबा आपने जो शकल व कितने बन रहें हैं व करे elements कितने बन रहे हैं वरी गुड आप त्माम तालेबात ने बक आइए जो हिंदि सी शकल जो भी शकल बनाई हैं उसमें फ्ली माने जो शकल बनाई उसमें जीन तो चाल है मगर जाविय तीन ही बन रहे है उसी तरह से फारिया की शकल में चार जिले है मगर जाविय छे बन रहे है उसी तरह से फारा की शकल में भी तीन ही जाविय बन रहे है लेकिन सिर्फ निजबा की जो शकल है उसमें जाविय भी चार है और जिले भी चार है तो ऐसी शकल को क्या कहते है ऐसी शकल को जू अर्बतुल इजला कहते है जू अर्बतुल इजला में जू का मतलब होता है वाला अर्बा याने चार और जिला याने जिले चार जिलो वाली शकल जुर्बतुलिजला कहलाती है मगर चार जिलो वाली शकल तो ये भी है तो इसे जुर्बतुलिजला नहीं कहेंगे क्योंकि जुर्बतुलिजला की तारिफ इस तरह से है कि चार जिलो वाली बंद शकल को जुर्बतुलिजला कहते है अच्छा तो हम जूर्बतुलिज्ला इस सबक का मतालया आगे की वीडियो में करेंगे अल्ला हाफिश खुदा आफिश